रुक जाइए,
मेरे यहाँ आया था पाटलिपुत्रा में डोर बाई डोर जनगणना हुआ है, लागू हुआ है जनगणना, डोर बाई डोर चालू हुआ है। कुछ ऐसे एलिमेंट्स है जो जनगणना के खिलाफ में है।
इसे सवाल कैसे किया जाएगा आप बताइए।
उस कहने का मतलब है कि साढ़े दस परसेंट और लोगों जो जनरल लोग हैं उनकी सर्व उनकी प्रतिशत साढ़े दस परसेंट है, उनको जब दस परसेंट आरक्षण मिला जा सकता है।
जाति विवाद निकाल देता है गाने, विवाद बढ़ जाता है। हमारे मान लीजिए कि किसी का अल्पसंख्यक है, जातिवाद गाना निकालेगा तो उसको लोग सताता है। ये जाति जनगणना उचित नहीं हुआ है, नहीं हुआ है। वो उचित होता तो इस पर रोक लगाता। जो भोजपुरी सिंगर लोग गाते हैं जातिवाद गाना, उस पर रोक लगना चाहिए था।
या फिर जब जाति बनाया जा सकता है समाज में तो जाति को गिनने में क्या प्रॉब्लम है? क्या प्रॉब्लम है? कुछ प्रॉब्लम नहीं है, जाति गिना जा सकता है। अब
हमारे घर में तो अभी तक नहीं आए हैं, नहीं आए।
नहीं आए, रिपोर्ट तो सार्वजनिक हो गया।
नहीं, मेरे यहाँ तो आते आज तलक भी नहीं आए हैं।
उसको सरकार तो बीजेपी सरकार कुछ गरीब के लिए कुछ काम ही नहीं किया। कोई भी आदमी यहाँ पर बोले कि बीजेपी काम पांच आदमी पांच काम कम से कम बताए कि बीजेपी सरकार गरीबों के लिए पांच काम बताए, बताए कोई बता सकता है? नहीं बता सकता है। एक भी काम बीजेपी गरीब के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन
गिना गया है कितना है, S C S T O B C वगैरह का पता चलेगा कितना परसेंट, उस हिसाब से वो लोग को हक मिलेगा।
तो क्या लगता है जो विरोध कर रहे हैं विरोधी दल क्या डरे हुए हैं इस बार?
हाँ, वो तो खिलाफ थे कि नहीं होना चाहिए।
पढ़ पाएगा।
अच्छा, विरोधी दल कह रहे हैं कि समाज को बांटने का काम किया गया है, क्या लग रहा है?
कैसे कैसे बांटा जा सकता है? जब जातियां बनाया गया है तो जातियां को गिनने में क्या प्रॉब्लम है? अगर मान लीजिए कि कोई गरीब आदमी है, उसको समस्या को हल करना, उसके बारे में उसकी आंकड़ा निकालना ना पड़ेगा कि वह क्या करता है नहीं करता, कौन सी जातियाँ कौन सी जातियाँ में सबसे ज़्यादा गरीब है, ये कैसे पता चलेगा? जब सर्वे होगा तभी तो पता चलेगा ना।
नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा और इस वक्त मैं मौजूद हूं Patna के रेलवे स्टेशन पर। आपको बता दें कि कल Lalu Yadav ने एक्स पर एक पोस्ट लिखा जिसमें उन्होंने लिखा कि कैंसर का इलाज सिर दर्द का दवा खाने से नहीं होता, और ये उन सभी विपक्ष के लिए पलटवार है जिन्होंने जातीय जनगणना का विरोध जताया है। दरअसल जातीय जनगणना का रिपोर्ट जब से सार्वजनिक हुआ है तब से लगातार विपक्ष bihar सरकार पर हमलावर नजर आ रही है और लगातार सवाल उठा रही है जातीय जनगणना के ऊपर, जिस पर पलटवार करते हुए लालू प्रसाद यादव ने एक्स पर पोस्ट डाला है और उन्होंने कहा है कि जो भी इस जातीय जनगणना का विरोध कर रहे हैं वो उनकी जो उनका चरित्र जो है वो न्यायिक चरित्र नहीं हो सकता है। और साथ ही उन्होंने लिखा है कि जो कैंसर का इलाज है वो सिर दर्द की दवाई खाने से नहीं होगा। तो अब ऐसे में सवाल उठाया जा रहा है कि जो बीजेपी द्वारा लगातार विरोध किया जा रहा है तो क्या बीजेपी को जातीय जनगणना होने से क्या डर लग रहा है इस बार कि bihar में बीजेपी की सत्ता बनेगी या नहीं बनेगी? आइए यहीं की जनता से जानते हैं। क्या नाम है आपका?
एक मिनट भाई, समीर खान।
हाँ, अच्छा, जाति जनगणना हुई है आपके घर में?
समीर खान। हम तो यहाँ से नहीं हैं, हम bihar से हैं, मतलब पट खगड़िया डिस्ट्रिक्ट से हैं।
हाँ, तो पूरे bihar में चल रही है, तो खगड़िया आपके घर में नहीं हुई?
हम लोग के यहाँ तो हो चुका हम लोग के यहाँ।
हो गया है।
जी जी।
विपक्ष कह रही है कि समाज को बांटने वाला ये जो गणना किया गया है जाति जनगणना को।
नहीं, ये तो ऐसा तो हम नहीं सुने अभी तक न्यूज़ पे।
अच्छा, क्या लगता है कि ये समाज को बांटने वाला जनगणना कराया गया है?
अब वो तो सरकार की राय हो सकती है कि वो क्या सोच करके जनगणना कर रही है, कि तीसरी बार है, अब वो क्या सोच के कर रहे हैं वो तो सरकार ही जवाब दे सकती है, इसमें हम लोग क्या बोल सकते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा,
हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, फिफ्टी परसेंट दोनों में हो सकता है।
क्या लगता है आपको कि ये जो bihar सरकार जाति जनगणना करवाई है, क्या ये समाज को बांटने का काम की है?
समाज तो ऐसे ही बैठ गया जब जाति की जनगणना हो गया तो हर एक जाति को पता चलेगा कि हम कौन से जाति के, कितना हमारा बहुमत है, कहाँ है नहीं है। ये तो गलत हुआ है, ये तो जातिवाद ज़्यादा इसमें बढ़ गया ना।
जाति जनगणना जो हुई, आपको क्या लगता है कि इसमें समाज को बांटने का काम किया गया है?
हाँ।
अच्छा
हाँ, समाज को बांटने का काम किया गया है।
अच्छा, आप कैमरे पे बताएंगे कि आप किस जाति से हैं, अगर आपको बुरा ना लगे तो।
हम हम कानू वर्ग में है, साहू जी है।
अच्छा अच्छा, तो लगता है कि जब से जाति जनगणना के आंकड़े आए हैं तब से सब अपनी अपनी जाति को लेकर बात कर रहे हैं और समाज में भेदभाव हो गया है।
हाँ, कर ही रहे, भेदभाव हो ही गया है, हम ज़्यादा करके लालू जी के लेकर के।
अच्छा, लालू जी को लेकर के क्या भेदभाव हुआ है लालू जी को लेकर के?
हम्म। भेदभाव है समाज में, बहुत ज़्यादा गुंडागर्दी होता है और प्रखंड से भी जीत जाते हैं तेज प्रताप तो मनमाना करते हैं। मेरा प्रखंड से जीते हुए महुआ प्रखंड से।
अच्छा, आर जे डी है वहाँ उस प्रखंड में, तो वहाँ पे क्या मनमानी करते हैं सब?
हाँ हाँ जी। हाँ, कोई गरीब को नहीं सुनने वाला है।
अच्छा
प्रखंड में ऐसे दौड़ाते दौड़ाते तबाह करके लोग छोड़ देते हैं।
अच्छा
कहीं किसी का कुछ कहिए नहीं सुनेगा, गरीब को कोई सुनने वाला है नहीं बहन जी।
अच्छा, तो नीतीश कुमार जो जनता दरबार लगाते हैं तो आप उसमें फरियाद लेकर नहीं गई?
हम उसी गए कई बार, नहीं सुने, नहीं सुने।
नहीं सुने। अच्छा
हम तेईस साल से विधवा है, ओस्ती पंचायत का महिला है।
अच्छा अच्छा
हमारे पास बहुत सा मजबूरी रहा, छोटे छोटे बाल बुतरू रहे, मेरा पति एक्सपायर कर गए और इसके बाद कठिनाई मुश्किल पड़ गया।
अच्छा, कैसे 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 उनकी मतलब मौत हो गई?
मारा था सामने वाला गोतियालो जी।
अच्छा, तो नीतीश कुमार तो सबको मुआवजा देते, कब की बात है ये?
उन्नीस सौ अंठानवे की बात
अच्छा, उन्नीस सौ अंठानवे की बात।
जी।
तो आपने कोई मुआवजे की बात नहीं की सरकार से?
मेरा मुआवजे की बात की है लेकिन कोई सुना नहीं। मैं अपने मजदूरी करके अपने जगह जमीन में कमा करके चार बच्चे दो बच्चा था, सबको निकाले और सरकार से दस हजार राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ के लिए दौड़ने लगे तो गांव के लोग हमसे मतभेद किया और गांव के लोग हमारे साथ बहुत सा गुंडागर्दी कराया जी।
अच्छा, तो देख सकते हैं किस तरीके से जो ये महिला हमारे साथ खड़ी हैं।
मुखिया मुखिया है सो सब मिल गया।
कहाँ से आप ये बता दीजिए।
हम ओस्ती पंचायत से है, महुआ प्रखंड से है।
हमारे साथ खड़ी है और जीवन में कितना संघर्ष किया है वो आपने अभी अभी इन्हीं के मुंह से सुना है। और वहाँ पे आर जे डी की सत्ता है, बावजूद इसके महिला जो है इनको इतनी काफ़ी परेशानी हो रही है। आगे भी लोगों से बातचीत करेंगे कि क्या वाकई समाज में भेदभाव हो गया जिस तरीके से आरोप लगा रही है विपक्ष। क्या लग रहा है आपको? पहले ये बताइए, आपके घर में जाति जनगणना हुई?
नहीं, अभी तो हम तो नहीं थे घर पर जब जाति जनगणना हो रहा था, हुआ कि नहीं नहीं मालूम ना।
अच्छा, घर वालों ने बताया होगा ना?
अभी तो घर वाला मालूम बताया नहीं।
अच्छा,
हाँ, अभी तो बताया नहीं कि हुआ।
क्या लगता है कि जाति जनगणना जो हुई है इस समाज को बांटने वाला काम किया गया है?
बांटने में तो काम किया गया है ना, तभी तो जाति जनगणना किया गया है।
कैसे बटा है? अगर सरकार कह रही है कि आर्थिक रूप से जो कमज़ोर है, कमज़ोर वर्ग को आगे लिया आगे कर दिया जाएगा, तो उसमें क्या गलत है?
माने यही जाति जनगणना करना, जाति को बांटा गया है कि कितना जात हमारा है, कितना हिंदू है, कितना मुस्लिम है, यही सब बांटने के लिए ना सब जनगणना किया गया, कौन सा कास्ट कितना कौन इधर।
तो ये तो अच्छी बात है ना, कौन से कितना कौन सा कास्ट है पता चलेगा।
हाँ, ये सब करने की क्या जरूरत है बताइए?
कोई ज़रूरत नहीं,
नहीं,
यही जरूरत के कारण तो मैडम गाना निकलता है, भोजपुरी जाति विवाद निकलता है, गाने विवाद बढ़ जाता है।
बताइए।
अच्छा,
हमारे मान ली कि किसी का अल्पसंख्यक है, जातिवाद गाना निकालेगा तो उसको लोग सताता है। ये जाति जनगणना उचित नहीं हुआ है, नहीं हुआ है।
उचित नहीं हो।
वो उचित होता तो इस पर रोक लगाता। जो भोजपुरी सिंगर लोग गाते हैं जातिवाद गाना, उस पर रोक लगना चाहिए था कम से कम।
अच्छा अच्छा, आपकी जो सिंगरों पे जो है उसको लेकर मसला है कि सिंगर जो जाति विशेष के नाम से गाना बना,
हाँ, ये जब से जाति गणना जब से जाति जनगणना हुआ ना, तब से जात ज़्यादा जातिवाद विवाद पे गाना गा बनता था, कम बनता था, लेकिन अब तो बहुत ज़्यादा बज रहा है, बहुत ज़्यादा हो।
उससे पहले भी तो गाना बनता था, अब बहुत ज़्यादा। कौन से जाति विशेष के ऐसे लोग हैं जो इस तरह की बात?
सभी जाति के लोग गाते हैं अपना अपने, जहाँ जिसको जहाँ ज़्यादा बहुमत है जिस जाति का, वो अपना हिसाब से वो करते हैं, समझिए कि नहीं।
अच्छा,
लेकिन ये होना नहीं चाहिए था, अगर होता तो इस पर रोक लगाना चाहिए था।
होना नहीं चाहिए। अच्छा, क्या लगता है आपको कि समाज को बांटा गया है जाति जनगणना कराकर?
हमको ये सब मालूम नहीं है।
नहीं नहीं, जाति जब जाति बनाया जा सकता है समाज में तो जाति को गिनने में क्या प्रॉब्लम है?
हाँ, कैसे?
क्या प्रॉब्लम है? कुछ प्रॉब्लम नहीं है, जाति गिना जा सकता है। अगर जाति जनगणना हुआ है उसी आधार पर न मान लीजिए जो गरीब है उसको किस आंकड़ा पर उसको आरक्षण मिलेगा, वो आगे गरीब आदमी है वो आगे कैसे बढ़ पाएगा,
अच्छा, विरोधी दल कह रहे हैं कि समाज को बांटने का काम किया गया है, क्या लग रहा है?
कैसे कैसे बांटा जा सकता है? जब जातियाँ बनाया गया है तो जातियाँ को गिनने में क्या प्रॉब्लम है? अगर मान लीजिए कि कोई गरीब आदमी है उसको समस्या को हल करना, उसके बारे में उसकी आंकड़ा निकालना ना पड़ेगा कि वह क्या करता है नहीं करता, कौन सी जातियाँ कौन सी जातियाँ में सबसे ज़्यादा गरीब है, ये कैसे पता चलेगा? जब सर्वे होगा तभी तो पता चलेगा ना।
क्या लगता है चाचा, जाति जनगणना हो गया bihar में, रिपोर्ट भी आ गई है, लेकिन अब विपक्ष सवाल उठा रही है कि जाति जनगणना जो हुआ है वो समा जो समाज में लोग रह रहे हैं उनको बांटने का काम किया गया है।
अब हम का बोली, मिला जुला के यह कहब कि bihar में भाजपा के फिर से ला दो जाए।
अच्छा, bihar में भाजपा को लाएंगे?
हाँ,
अरे रुकिए रुकिए, इधर आइए। क्या लगता है आपको कि bihar में जाति विशेष जो है उनको बांटने का काम किया गया है जाति जनगणना कराकर?
ना ना, वो सही हुआ है, सही हुआ हुआ सही हुआ है।
हम्म, सही हुआ। अच्छा, कैसे, मतलब कैसे सही हुआ, आप ये भी थोड़ा बता दें।
कैसे उस सरकार को कम माथा वाला है वो। आज कई साल से वो जाति गणना हो रहा है, आज नया थोड़े हो रहा है।
अच्छा अच्छा
आज इसको लागू किया गया, कई एक बार हुआ, हाई कोर्ट गया लोग इसको रोकने के लिए, कहीं कोई रोका? जब सुप्रीम कोर्ट आदेश दे दिया, हाई कोर्ट आदेश दे दिया, तो सही काम ना है, वो गलत थोड़े हुआ है।
अच्छा, विपक्ष कह रही है कि जो समाज में समाज को बांट।
विपक्ष को तो कहना, विपक्ष तो जो कहना करबे करे, विरोधी का काम है उल्टा बोलना।
अच्छा, तो क्या लगता है बीजेपी डर गई है जो जाति जनगणना हुआ है उससे डरी हुई है?
डर नहीं गई है, डर ही गई है। हम्म।
अच्छा, क्या लगता है चाचा, आप तो बीजेपी के समर्थन में, आप बोले बीजेपी आएगी इस बार।
कहने का ये मतलब है कि भाजपा जब ओम प्रकाश जब भाजपा में थे तो प्रशंसा करते थे, कैबिनेट मंत्री से सत्रह महीना में छोड़ दिए तो भाजपा को गाली देने लगे। आज फिर भाजपा में चले गए तो फिर प्रशंसा करने लगे। तो चोर या नेता लोग के तो यह काम बा, मिला जुला के बहन जी कही सवाल बा कि यूपी नियर फिर भाजपा के बिहारों में ला देंगे।
अच्छा,
एक बेरी हो देख लिया।
क्या लगता है आपको कि bihar में जो जाति जनगणना कराया गया है ये समाज को बांटने का काम किया है?
बिल्कुल,
कैसे?
हमारे अपने सोच से सर्वे समाज को लेके ही चलना चाहिए। और जाति विशेष की बात जहाँ तक हो जाए तो उसमें प्यार मोहब्बत जैसे मिलकर एक भाईचारा के जो है उसमें एक बंटवारा के तरह लोग विचार देखने लगते हैं नज़र से।
अच्छा, Lalu Yadav का कहना है कि जो इस जनगणना के विरोध में है उनमें न्यायिक चरित्र नहीं है, क्या कहेंगे आप?
अब तो उनका क्या माइंड मेकअप किए हैं और क्या सोच कर ये बात बोले हैं, उनका माइंड का है ये सोच है, इस पे हम कोई कटाक्ष नहीं करें।
तो आपके हिसाब से जो जाति जनगणना कराई गई है वो ठीक है कि नहीं?
उसका जाति जनगणना किया गया है, लेकिन उसका क्या है कि पूरा क्लियर हुआ कि नहीं हुआ है कि जाति इतना है कि नहीं है, कौन कितना है, इस पे पूरा क्लियर हुआ कि नहीं इसका अभी तक पता नहीं है।
क्या लगता है आपको चाचा, जो bihar में जाति जनगणना हुआ है वो समाज को बांटने का काम किया गया है?
ये भाई इसमें हम क्या कहेंगे, हम एक घरवा आदमी हैं, बहुमत वाला नहीं है।
अच्छा, आपके आपके घर में जाति जनगणना कराने के लिए आए थे?
हमारे घर में तो अभी तक नहीं आए हैं, नहीं आए।
नहीं आए। रिपोर्ट तो सार्वजनिक हो गया।
नहीं, मेरे यहाँ तो आते आज तक भी नहीं आए हैं।
अच्छा, तो bihar सरकार फिर रिपोर्ट कैसे निकाल दी?
कभी भी नहीं आए जनगणना के लिए।
वो तो कह रही है कि सबके घर गए।
अब कैसे निकाल दी bihar सरकार जानेगी, हम कैसे कह सकते हैं।
अच्छा, Lalu Yadav कह रहे हैं कि जो लोग जाति जनगणना का विरोध कर रहे हैं उनमें न्यायिक चरित्र नहीं है।
ये कैसे हो सकता है? जब जनगणना हो जाएगा तो उसका विरोध कौन करेगा? जब जनगणना हुआ ही नहीं मेरे पास तो मैं कैसे कह सकता हूँ कि जनगणना हुआ है?
अच्छा, आप आपके घर में नहीं आया तो जनगणना हुआ ही नहीं,
अब आगे हुआ होगा, मेरे को तो मालूम है ही नहीं।
तो फिर तो आपके हिसाब से रिपोर्ट गलत होगी ना, जो जाति जनगणना के आंकड़े आए हैं वो गलत है आपके हिसाब से।
हाँ, तो गलत नहीं तो और क्या है। वह आप रूपी अपना लोग आते हैं करने के लिए, जो चार घर में कर लिया, उसके बाद रिपोर्ट बना दिए, वहाँ भेज दिए।
डोर बाई डोर जनगणना हुआ है।
क्या सर, रुक जाइए।
मेरे यहाँ आया था पाटलिपुत्रा में, डोर बाई डोर जनगणना हुआ है, लागू हुआ है जनगणना, डोर बाई डोर चालू हुआ है। कुछ ऐसे एलिमेंट्स है जो जनगणना के खिलाफ में है। डोर बाई डोर हर एक अपार्टमेंट, हर एक फ्लैट, प्राइवेट रेसिडेंशियल, सरकारी में सब में डोर बाई डोर गया है लोग।
अच्छा, विरोधी दल का कहना है कि समाज को बांटने का काम किया गया है जाति जनगणना करा।
नहीं नहीं, गलत बात है। गिना गया है कितना है, S C S T O B C वगैरह का पता चलेगा कितना परसेंट, उस हिसाब से वो लोग को हक मिलेगा।
तो क्या लगता है जो विरोध कर रहे हैं विरोधी दल क्या डरे हुए हैं इस बार?
हाँ, वो तो खिलाफ थे कि नहीं होना चाहिए, इसलिए कि मेरा पोल खुल जाएगा चुनाव के समय, इसीलिए लोग नहीं चाह रहे थे कि मैंने जनगणना नहीं हो।
अच्छा
मात्र महागठबंधन जितने पार्टी है यूनाइट होके अपने बल पर प्रधानमंत्री ने कहा कि हम सक्षम नहीं है, तो bihar सरकार अपने बूते कराई जनगणना।
अच्छा
जनगणना कराया, डोर बाई डोर गया, सगरों गया, सरकारी में, हॉस्पिटल में, प्राइवेट रेसिडेंस अपार्टमेंट सगरों गया, जनगणना हुआ है। ये लोग तो शुरू से अगेंस्ट में है, विरोध में है। ये लोगों ने क्या नहीं किया, कुप्रचार किया, हाई कोर्ट में केस किया, सुप्रीम कोर्ट में केस किया, लेकिन कितना करोड़ रुपया लगा, सरकार ने नहीं माना। ठीक है, सही है, वो अपने स्तर से करेगा। जनवरी में इसका फाइनल रिपोर्ट आ जाएगा, आंकड़ा कास्ट वाइज आ जाएगा,
अच्छा, सरकार बोली थी कि जो आर्थिक रूप से कमजोर लोग हैं उनका सर्वे किया जा रहा है, लेकिन उसकी रिपोर्ट नहीं आई, सिर्फ जाति जनगणना की रिपोर्ट आई।
ये सारा माने जनवरी में टोटल आ जाएगा।
वो बीजेपी से जाकर पूछिए ना, वो बीजेपी से जाकर पूछिए, वो तो बीजेपी बनाया है।
क्या क्या?
बीजेपी वाले लोग से पूछिए कि उसका आंकड़ा क्यों नहीं आया। जब दस, सुनिए ना एक मिनट
लेकिन bihar में तो नीतीश कुमार की सरकार है और जे डी यू आर जे डी है यहाँ पे, तो बीजेपी से सवाल कैसे किया जाएगा, आप बताइए।
जी, उस कहने का मतलब है कि साढ़े दस परसेंट और लोगों जो जनरल लोग हैं उनकी सर्व उनकी प्रतिशत साढ़े दस परसेंट है, उनको जब दस परसेंट आरक्षण मिला जा सकता है तो S C S T O B C के जनसंख्या, ओ बी सी की बासठ परसेंट है, एस सी की जनसंख्या बीस परसेंट कुछ है, तो उसकी अगर जाति जनगणना होता है, जाति जनगणना के अनुसार उसको आरक्षण मिलता है, तो इसमें क्या दिक्कत है? जब जाति बनाने वाले के कोई प्रॉब्लम नहीं,
तो बीजेपी तो यहाँ विपक्ष में है ना, तो बीजेपी से कैसे सवाल पूछा जा सकता है? आप कह रहे बीजेपी से सवाल पूछे।
तो बीजेपी ने दस परसेंट, बीजेपी सरकार वाले जो लोग हैं, वो जो लोग समर्थन करे बीजेपी सरकार के लोग हैं, वही लोग तो मतलब दस परसेंट आरक्षण के समर्थन में है, वही लोग ना समर्थन में, हम लोग थोड़ा समर्थन में है। वो लोग को चाहिए दस परसेंट आरक्षण, हम लोग को चाहिए, हम लोग है बीस परसेंट, हम लोग बीस परसेंट चाहिए, हम लोग को चाहिए चौंसठ परसेंट आरक्षण चाहिए, बासठ परसेंट आरक्षण चाहिए, दस
अच्छा, बासठ परसेंट आपको आरक्षण चाहिए।
बिल्कुल चाहिए। हम लोग का आबादी हमारी बासठ परसेंट है, ओ बी सी लोग का आबादी बासठ परसेंट, हमको बासठ परसेंट आरक्षण चाहिए
अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन बेसिस पर होना चाहिए।
अच्छा अच्छा, क्या लगता है सर, जो bihar में जाति जनगणना कराई गई है वो समाज को बांटने का काम किया गया है?
बिल्कुल।
एकदम बांटने का काम किया गया है।
अच्छा, कैसे?
कैसे कि हमारी जाति ज़्यादा आएगा तो ज़्यादा हमें वोट मिलेगा, हमारी सरकार बनेगी।
अच्छा, अभी भैया बोल रहे थे कि दस परसेंट आरक्षण जो मिला है बीजेपी इसके समर्थन में और इनको चाहिए बासठ परसेंट आरक्षण, क्या कहेंगे?
ना ना, on the basis of population.
Population.
हम्म बस।
क्या लगता है समाज बट गई है जब से ये आंकड़ा सामने आया है जाति का?
एकदम बांटने जा रही है, बांटने की कगार पर है।
जो मान ले ओ बी सी समाज है, एस सी समाज है, उसमें आबादी जो है लगभग वह गरीब है, उसकी भला कैसे होगा? अगर उसकी आरक्षण देगा तब तो वो विकास कर पाएगा। जनरल समाज के लोग के पास जनसंख्या दस परसेंट है, सिस्टम पर नब्बे परसेंट कब्जा है, और जो नब्बे परसेंट जिसकी जनसंख्या है वो जीरो परसेंट कब्जा, उसकी विकास कैसे होगा? उसको आरक्षण मिलेगा तब तो बढ़ेगा, उसकी एजुकेशन मिलेगा, हेल्थ हेल्थ एजुकेशन मिलेगा, पढ़ाई लिखाई मिलेगा, हॉस्पिटल के मिलेगा, शिक्षा मिलेगा, तब तो वो आगे बढ़ेगा, तब तो वो आगे बढ़ेगा। उसको कुछ दिया ही नहीं जा रहा है सरकार, उसको सरकार तो बीजेपी सरकार कुछ गरीब के लिए कुछ काम ही नहीं किया। कोई भी आदमी यहाँ पर बोले कि बीजेपी काम पांच आदमी पांच काम कम से कम बताए कि बीजेपी सरकार गरीबों के लिए पांच काम बताए, बताए कोई बता सकता है? नहीं बता सकता है। एक भी काम बीजेपी गरीब के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन सरकार के पास ऑप्शन ही नहीं तो उसका विरोध ही करेगा जाति जनगणना का, कोई ऑप्शन ही नहीं है, उसका काम ही कुछ नहीं, उसका विरोध करना है।
तो नीतीश कुमार का समर्थन करते हैं ना आप?
हम बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल।
तो नीतीश कुमार ही तो है सत्ता में, फिर उनसे सवाल करना चाहिए ना,
क्या सवाल करना चाहिए उनसे बताइए, क्या सवाल उनसे हम करें?
उनको बिहारियों के लिए कुछ करना चाहिए।
आज आज एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट मैं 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 एक मिनट।
जातीय जनगणना करा लिए ना नीतीश कुमार, जातीय जनगणना करा लिए।
आज बहुजन की सरकार bihar सरकार में तीस पैंतीस साल से सरकार है, तीस पैंतीस साल से कहाँ था सरकार bihar में? क्या विकास की धारा बह रही थी? तीस पैंतीस साल से bihar में विकास की धारा बह रही थी, उस समय गरीबी दूर हो गई थी। आज हमारे पास एक पाव घर बनाने के लिए जमीन नहीं है, इनके पास पचास बीघा जमीन रहेगा, घर में पचास बीघा जमीन रहेगा, हमारे पास पाव भर जमीन के लिए नहीं रहेगा।
क्या आदमी है, बोलता है कि सबका साथ सबका विकास। हमारे पास पाव भर जमीन, सोच रहे हैं कि पाव भर जमीन होता तो मैं घर बनाता। मेरे पास पाव भर जमीन कमा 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 कर खरीदने के लिए जीवन बीत जा रहा है, लेकिन पाव भर जमीन नहीं खरीदा रहा। सरकार इसके बाद पचास लाख रुपए कट्ठा, एक करोड़ रुपए कट्ठा, दो करोड़ रुपए कट्ठा यहाँ तक कर ले जा रही है। हमारी मजदूरी पाँच सौ रुपया पे आफत है। क्या सरकार है? आ सरकार उसको लोग, बहुजन समाज के लोग जागरूक नहीं है। जिस दिन जागरूक हो जाएगी ना, उस दिन हमारा हम उस दिन सरकार हमारा रहेगा, हमारा बनेगा। आज बने चाहे कल बने, मेरा सरकार बनेगा। नाम के बीजेपी सरकार कहती है कि हम, मोदी जी कहते हैं कि हम ओबीसी समाज के, ओबीसी समाज के लिए क्या भला किया है? एक भी काम बताए, एक भी काम नहीं किया ओबीसी ओबीसी के लिए सरकार।